Cambridge Senior English Translation by R N Mishra course में आपका स्वागत है। इस कोर्स में हम आपको 255 एक्सरसाइजेज सॉल्व करवाएंगे। अगर आप सभी एक्सरसाइजेज सॉल्व करना चाहते हैं तो 9051378712 में संपर्क करें। इस एक्सरसाइज का एक्सप्लेनेशन वीडियोस के लास्ट में दिए जाएंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं Exercise 12 ऑफ 255। ठीक है, डू इट इनटू English. आपको पहले खुद से बनाने की कोशिश कीजिए, फिर कॉन्सेप्ट तो हम आपको समझाएंगे तो अच्छे से चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। तो आइए स्टार्ट करते हैं। मैं गरीब था, ठीक है, आई वॉज पुअर। हम लोग प्रसन्न थे, we were happy, we were glad. ठीक है, अब देखिए यहाँ पे कुछ कॉन्सेप्ट को समझ लीजिए, किसके संग वर्ड लगता है, किसके संग वॉज। आई के संग was, I was, he was, she was, it was, you के साथ वर, वी वर, दे वर। ठीक है, इसका हम लोग यहाँ पे इस्तेमाल करेंगे। ओके, आगे देखिए, तुम लोग थके थे, you were worn out. ठीक है, you were exhausted, you were tired. ठीक है, तीनों तरह से आप इसको बोल सकते हैं। नेक्स्ट, आप लोग अनुपस्थित थे, you were absent. वह तैयार था, he was ready. वह दुखी थी, she was sad, she was unhappy. ठीक है, आगे देखिए, वे लोग भूखे थे, they were hungry. आगे, बच्चे प्यासे थे, the children were thirsty.
तुम्हारा भाई उपस्थित था। Your brother was present. उसके भाई मूर्ख थे। His brothers were stupid. Her brothers were stupid. Okay, अब यहाँ पे एक चीज़ को समझिएगा, अगर लड़का रहेगा तो हिज बोलेंगे, लड़की रहेगी तो हर। एक और चीज़ कर सकते हैं, हिज ब्रदर्स वर फुलिश, ठीक है, लड़की के केस में करेंगे हर ब्रदर्स वर फुलिश, ठीक है। नेक्स्ट, आप एक शिक्षक थे। You were a teacher. आप लोग शिक्षक थे। You were teachers. अब यहाँ पे एक चीज़ देखिए, एक दिया इसीलिए अ टीचर लिखे हैं, यहाँ आप लोग शिक्षक थे मतलब बहुत लोग हैं तो इसीलिए टीचर्स। वे लोग बुद्धिमान थे, ठीक है, यहाँ बुद्धिमान होगा, दे वर वाइज। हम लोग विद्यार्थी थे, वी वर स्टूडेंट्स। आप एक कवि थे, you were a poet. वे लोग खिलाड़ी थे, दे वर प्लेयर्स। तुम एक लेखक थे, you were a writer. Next, वह एक गायिका थी, she was a singer. मेरे मित्रगण नेता थे, my friends were leaders. मेरा भाई एक वकील था, my brother was a lawyer. My brother was a pleader.
वे लोग धनी थे। They were wealthy. They were rich. अमल बाबू एक नेता थे। Amal Babu was a leader. Bharat धनी था। India was rich. Mahatma Gandhi महान थे। Mahatma Gandhi was great. Rakesh और विमल पड़ोसी थे। Rakesh and Vimal were neighbours. तुम और आलोक धनी थे। You and Alok were rich. ठीक है, आइए कॉन्सेप्ट देखते हैं। सबसे पहले हिंट को देखिए, जो जो वर्ड्स हम लोग यूज़ किए हैं। Hint for exercise 12 of 255, ये सब एक जगह लिख लीजिए सब। गरीब, पुअर, प्रसन्न, हैप्पी और ग्लैड, थका, वोन आउट, एग्जॉस्टेड, टायर्ड, अनुपस्थित, एब्सेंट, तैयार, रेडी, दुखी, सैड और अनहैप्पी, भूखा, हंग्री, प्यासा, थर्स्टी, उपस्थित, प्रेजेंट, मूर्ख, स्टूपिड और फुलिश, शिक्षक, टीचर, बुद्धिमान, वाइज, विद्यार्थी, स्टूडेंट, कवि, पोएट, खिलाड़ी, प्लेयर, लेखक, राइटर, गायिका, सिंगर, नेता, लीडर, वकील, लॉयर और प्लीडर, धनी, रिच और वेल्दी, महान, ग्रेट, पड़ोसी, नेबर। ठीक है, कॉन्सेप्ट देखते हैं। यहाँ पे हम लोग क्या यूज़ किए थे, use of was, use of were. वाक्य के अंत में यदि मुख्य क्रिया के रूप में आ, थी, थे, ही रहे तो अंग्रेजी अनुवाद में वाक्य के कर्ता सब्जेक्ट के अनुसार वॉज और वर का व्यवहार होता है।
नीचे दी गई संक्षिप्त सारणी को ध्यानपूर्वक अध्ययन करें। पर्सन पुरुष, सिंगुलर एक वचन, प्लूरल बहुवचन। फर्स्ट पर्सन उत्तम पुरुष। आई वॉज ग्लैड मैं प्रसन्न था, मैं प्रसन्न थी। और प्लूरल में वी वर ग्लैड हम लोग प्रसन्न थे, हम लोग प्रसन्न थीं। सेकंड पर्सन मध्यम पुरुष, यू वर ग्लैड तुम प्रसन्न थे, आप प्रसन्न थे, तुम प्रसन्न थी, आप प्रसन्न थी। यू वर ग्लैड तुम लोग प्रसन्न थे, आप लोग प्रसन्न थे, तुम लोग प्रसन्न थी, आप लोग प्रसन्न थी। थर्ड पर्सन अन्य पुरुष, ही वॉज ग्लैड वह प्रसन्न था, शी वॉज ग्लैड वह प्रसन्न थी, आई वॉज ग्लैड वह प्रसन्न था, रवि वॉज ग्लैड रवि प्रसन्न था, नेहा वॉज ग्लैड नेहा प्रसन्न थी। प्लूरल में दे वर ग्लैड वे लोग प्रसन्न थे। द बॉयज़ वर ग्लैड लड़के प्रसन्न थे। द गर्ल्स वर ग्लैड लड़कियां प्रसन्न थी। अब यहाँ पे कॉन्सेप्ट वापस से मैं आपको बताता हूँ, आगे के वीडियोस में बताया था। फर्स्ट पर्सन कौन होता है? फर्स्ट पर्सन। अब यहाँ पे ये वीडियो कौन रिकॉर्ड कर रहा है? मैं बोल रहा हूँ, तो Raghunath Jaiswal, ठीक है। यहाँ पे फर्स्ट पर्सन कौन है? Mister Raghunath Jaiswal. Second person कौन होगा? मैं किससे को पढ़ा रहा हूँ? आपको पढ़ा रहा हूँ, तो यू, मतलब जो स्टूडेंट इस वीडियो को देख रहा है, ठीक है, आप खुद को इमेजिन करो। थर्ड पर्सन, ठीक है, अगर मैं किसी तीसरे व्यक्ति के बारे में बात करूँ, मान लो नेहा के बारे में बात कर रहा हूँ, आप नेहा नहीं हो, कोई और है जिसके बारे में बात कर रहा हूँ, तो person about whom I am talking, this person cannot be you. ये पर्सन आप नहीं हो सकते, ठीक है, ये पर्सन कोई भी हो पर आप नहीं हो सकते, ठीक है, ओके। आगे देखिए, ऊपर दी गई सारणी से स्पष्ट है कि आई के साथ वॉज, यू के साथ वर का व्यवहार होता है। किसी अन्य शब्द के कर्ता सब्जेक्ट होने पर देखना होगा कि एक वचन सिंगुलर है या बहुवचन प्लूरल है। यदि एक वचन है तो वॉज का व्यवहार होगा और यदि बहुवचन है तो वर का व्यवहार होगा।
अब आप विभिन्न प्रकार के वाक्यों के अंग्रेजी अनुवाद में वॉज और वर का व्यवहार देखेंगे। अफर्मेटिव सेंटेंसेस, सकारात्मक वाक्य जो अभी हम लोग बनाए थे। स्ट्रक्चर क्या था? सब्जेक्ट प्लस वॉज और वर प्लस एडजेक्टिव और नाउन। नीचे के वाक्यों को ध्यान से पढ़ें। मैं तैयार था, आई वॉज रेडी। हम लोग असहाय थे, वी वर हेल्पलेस। तुम लोग गलत थे, यू वर रॉन्ग। आप लोग सही थे, यू वर राइट। वह लंबा था, ही वॉज टॉल। वह स्त्री सुंदर थी, शी वॉज ब्यूटीफुल। वह मजबूत था, इट वॉज स्ट्रॉन्ग। वे अशिक्षित थे, वे लोग अशिक्षित थे, दे वर अनएडुकेटेड। लड़के थके थे, द बॉयज वर टायर्ड। आगे देखिए, मैं लिपिक था, आई वॉज अ क्लर्क। हम लोग किसान थे, वी वर फार्मर्स। तुम एक विद्यार्थी थे, यू वर अ स्टूडेंट। तुम लोग विद्यार्थी थे, यू वर स्टूडेंट्स। आप एक चिकित्सक थे, यू वर अ डॉक्टर। आप लोग अभियंता थे, यू वर इंजीनियर्स। वे लोग अफसर थे, दे वर ऑफिसर्स। लड़के विद्यार्थी थे, द बॉयज़ वर स्टूडेंट्स। मोहन और राकेश मित्र थे, Mohan and Rakesh were friends. ठीक है, तो इस तरह से हम लोग ये सेंटेंसेस बनाते हैं वॉज और वर का। अब देखिए हमारे पास एक 89 वीडियोस का कोर्स है। ठीक है, इस कोर्स का नाम है इंग्लिश सेंटेंस स्ट्रक्चर। इसमें बहुत सारे तरीक़ों से आपको बताया गया है कि सेंटेंसेस कैसे बनाते हैं। इस वीडियो को पढ़ने के लिए 9051378712 इस नंबर पे कांटेक्ट कीजिए, आपको सारे वीडियोस दिए जाएंगे। ज़िंदगी में खुश रहिए, कामयाब बनिए। धन्यवाद।